A Redmi Note 4 बना Black Shark क्या बात है Hey guys, I am MK and you are watching Tech Office और आज हम इस वीडियो में बात करना है Black Shark के ये latest GSI build के बारे पे जहाँ आपको complete detail मिलने वाला है installation का क्या कुछ working है और साथ-साथ यहाँ पे आप gaps कैसे use कर सकते हो जैसा कि मैं भी फिलाट play store use कर पा रहा हूं तो वीडियो का आपको full and watch करना हुगा क्योंकि review से ज़्यादा important इसका installation process होने वाला है अगर आप इसे use करना चाहते हो तो और बजा दुमें कि एक GSI build है तो आप अपने other device हो में try कर सकते हो बस vendor की अलग अलग जरूत परेगी और यह बिलको नहीं है जो MIUI का ही है बस उसको उपर है जो skin को change किया गया है बट जैसे यहां आप जो इसका जो white nut का चेहरार सामने लाओ गया है तापको लगेगा भाई MIUI के उपर इस थोब उस motivation करके इसे shark करनाम दिया गया है बट चलिए देखते हैं कि क्या कुछ working मिलता है तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके QS पैनल से जहांपे आपका एरोप्लेन मोड, Wi-Fi, होटसपोट, मॉइल डेटा, बलादोट और यह साही चीज़े working है लेकिन हमाना जो flashlight है यह काम नहीं करता है आपको इसे कुछ इस तरीके से एडिट कर सकते हो सेम तो सेम, close to me, ठीक है उसी का एडिशन है, वही सारे चीज़े हैं तो रहनी जायर सी बात है यहां पे आपको आई protection काम नहीं करता है इस्क्रीन सूट की फैसिलिटी मिलती है जहां पे sound बिल्कुल ही different है यानि system के जितने भी notification sound है वो मुझे काफी ज़्यादा impressive लगे gestures वगरा same to same वही आपको दिखनी को मिल जाता है यहां पे आप दिखते तो digital valuing भी सो हो रहा है अगर हम यहां पे आते हैं इसके dialer के उपर तो टाइलर फ्रस चेंज मुझे लगा है यहां पे बागी सब कुछ अदिकतर वही चीज़े है contact वगरा भी सब कुछ आ गया है account sign in करते ही उसके पहले कुछ भी यह नहीं था यह सम टाइम है जो backup बटन हलका सदिक्टत करता है कभी-कभी हमेसा नहीं वहीप आपको game center मिलता है और app store जहां पे सब को चाइना में रहने वाला है तो आप समझी रहे हो क्योंकि उसकी पर पूर्ट है जब भी आपको अप्लिकेशन ओपिन करोगे तो allow का procedure आएगा और यहां पे आपको लॉक बगरा में भी हलका फुल की motivation है तो हर जगा हलका फुलका motivation देखनी को मिलता है अगर आप यहां से swipe up करोगे तो shortcut में आपको music player और कुछ extra action से जो open हो जाते है और यहां पे lock का भी option मिलता है और वहीं पे आपका face unlock तो working नहीं है बट आपका fingerprint परफिक्ट काम करता है कोई भी issue नहीं आता है यहां से swipe up करने पे music control खुल जाता है यहां से भी आपका down पे खुलता है यहां से भी down पे खुलता है लेकिन वहीं पे अगर आप बीच में swipe करोगे तो आपका है जो पैनल खुल जाएगा जो की notification वगरा सो करेगा यहां पे आपको calendar देखने को मिलता है जो की perfect working है और सास्याद आपको calculator, notpad वगरा वहीं पर फाइल मेंजर की बात करें तो all to all me UI ठीक है वही आपको देखने को यहां पे मिलता है same to same उसके बाद हम आते हैं इसके theme के ऊपर तो theme है जो यहां पे जो start time दिया गए कुछ इस तरहीं से open होगा माई पे चलते हैं settings की और आते हैं तो यहां पे कुछ खास देखने को नहीं मिलता है क्यों मैंने sign in वगरा किया नहीं है इसके लिए open नहीं हो रहा है रहेगा कि भाई banking का app मत ट्राइ करना otherwise फिर समझ जाओ ठीक है तो banking app आपको यूज नहीं करना है आप यूज करना चाहते हो प्लेश्टू कर सकते हो untutu मैंने run किया तो बहुत कम score देखने को मिला है untutu का क्योंको gsi है तो आपको down देखने को मिलता है बाकी अधर काम कर जाते है pubg भी मैंने यहां पर open किया है तो मुझे ठीक ठक लगा pubg कोई दिक्कत ज्यादा तो नहीं आई ऐसे भी Redmi Note 4 है तो ज्यादा हम उमीद भी नहीं कर सकते है लेकिन सही है यहां पर screen recorder आपको मिलता है campus भी देखने को मिलता है और आगे बलते हम setting की ओर तो हर एक setting के है जो हम layout को check करेंगे कि क्या कुछ हमें different दिखाई देता है तो यह रहा हमारा about का session जहां पर यह सारे चीज़े देखने को मिलता है दिसंबर 5 का आपको यहां पर security patch देखने को मिलता है middo का OOS वाला किरने लिए यहां पर use किया गया है यह Irfan का GSI है जिसको यह साथ पर name देखने को मिलता है system update किसी कामका नहीं है account मिलता है my account apps lock dual apps apps info permission same to same जो कि हमें MIUI पर मिलता है अनदर सेटिंग में memory language time on off का advanced का accessibility का मिल जाता है light setting आपको मिलता है जहां पर आप यहां पर जो इस लोको लगा सकते हो वोट आप incoming call वगरा जो चेंज करना चाहते हो सार्क मोड और gamepad वगरा आप कर सकते हो on लेकिन gamepad कहां से काम करेगा बैटी का style कुछ step से दिखाई देता है जो कि देखने में काफे ज़्यादा बढ़िया लगता है वहीं पर हम आते हैं keyboard के उपर तो कुछ यहां पर आपको मिलता है navigation जहां पर आप है जो अपना ने बार याने hardware की को यूज कर सकते हो यहां पर आप अच्छा चीज़ है कि hardware पे इनिवल हो जाता है software नहीं रहता वहीं पर हम आते हैं यहां पर password पे तुमां face unlock disable है जो काम नहीं करता है बागे fingerprint बगरा तो मैंने आप आपको सोग करें दिया यहां पर आते है sound profile तो sound profile वकर सब कुछ है लेकिन सब कुछ different technique को मिलता है जो कि मुझे काफी ज्यादा interesting लगा वहीं पर हम आते हैं आगे ओर theme & wallpaper तो theme में कई सारे themes आपको मिल जाते हैं जैसे कि आप देख सकते हो दो यहां पर बाकिया दर यहां पर दहीने को मिल जाते हैं तो कई सारे themes यहां पर by default प्रवाइड किये गए हैं जो कि आप यूज कर सकते हो जबकि हमें MIUI के ऊपर बहुत कम themes दहीने को मिलते हैं तो आपको Wi-Fi HD का साइन दिखाई देता है बैटरी आपको जो लैंड स्क्रेप में दिखाई देता है जो कि कुछ स्टैप से हैं जो कि मुझे सही लगा वहीं पर हम पब्जी की रहाते हैं तो अंट्रू कर तो काफी जादा डाउन था बर्ट यहां पर आपको फ्रेम रेट हाई को मिल जाता है इसके उपर अब हम बढ़ते हैं आई की और तो फिर से हम आजाते हैं स्विच करके सेटिंग की और क्योंकि अभी बहुत सारी चीज़ें जो कि आपको देखना ज़रूरी है यूज करने से पहले तापको गेम लैब देखनी को मिलता है जो कि चाइना में तो क आपकी अधर चीज़े ते एक गेम उड़ वगरा है जो अलग से आपको पता ही कि सार्क फोन कैसा है उसके साफ से आपको यहाप देखनी को मिलता है तो भी फीन अगेरा जो भी आपकर चाहो कर सकते हो दूनोट डिस्टरब कर यहापको नोटिफिकेशन से रिलेटेड अप है सकते हो कौन सा पो रखना है कौन सा नहीं तो का देखने को मिलते हैं तो करी Friends को यहाप पर गेमिंग से रिलेटेड है छो कि इसे कर रहा है फिल्ण सा UI का याद आता है हर एक steps वगेरा पे बढ़ डार्क इस पे जो काफ़ जादा सूट करता है अब बात करते हैं इसके flashing steps की किन-किन फाइलों के पड़ेगी तिहां पर आपको तीन फाइल है जो कि टेलीग्राम पर प्रवाइट किया गया है तो आपको टेलीग्राम जॉइन होना आप नैनो यूज़ कर सकते हो या फिर आप आप चौन पिको का भी यूज़ कर सकते हो अपने अपने ख्रीक लुग सरक कोई 729 यूज़ कर सकते हो तिहें तीनो फाइल रोड डाल्मूट कर लेने के बाद आपको शिवच करके जाना है टी डुलार टेकियो टी डॉलार भी पे बूट करते हैं, आपको सारा फोकस इस वीडियो को पर रखना है, क्योंकि आप जड़ा सब एकस्टेप इधर से उधर करोगे तो रोम बूट नहीं होगा, फिर आप कंप्लेंड करोगे कि बूट नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए आपको सारे चीजे बारिकी से समझना है, त टैलोक सिस्टम, वेंडर, डेटा, सबको सेलेक्ट करना है, इंटरनल को वाइप नहीं करना है, क्योंकि अभी फाइल हैं, और यहां आपको कर देना है, स्वाइप कम्लेट वाइप हो जाने कवारा आपको हम पर जाना है, इंस्टॉल पर जाना है, अपने फाइल को अपना मेदाना है, सबस्के पहले आपको जो वेंडर के यूज़ करना जो कि रिवेंज़ुयूआट इसका है टेंसर लेन के जोट नहीं है ओके और स्वाइप कर देना है कि कम्प्लीट फ्लैस हो जाने के बाद आपको होम पे जाना है रिबूट पे जाना है रिबूट टू रिकावरी करना है ि सेम् टीडूलर्ड पे का लिंक आपको डिकिस्म मिल जाएगा और इसे टीडूलर्ड पे आपके यूज करना है अब आपको मांट पे जाना है यहाँ पे आपको जितने भी आप्शन है सबीको अंट्क करके सिर्फ आपको शिस्टम और डेटा यह दो आप्शन को टीक रखना यह बाखे वो कि अंटिक करना को के बाद मिलेगा अपर करने के बाद के बाद है है factory test देख सकतो यह रहा एपी के हमारा इससे स्लेक्ट करना है डिलीट करना है स्वाइप कर देना है अगें बैक करना है अब अप करना है अब नेक्ट हमारा उप्सन आ रहा है वो है hardware टेस्ट का तो hardware test हम से find करेंगे किदर है यह रहा इसे ap को select करेंगे delete करेंगे कुछ इस तरीके से back करेंगे up करेंगे अब हमाने फोलडर है hydro service देखते हैं किदर है तो यह रहा हमारा ठीक है इस ap का नाम जो आपको सब दिखाई जे रहा है इस Turns एस ए सब्सक्राइब करना है और फिससे ब्लाइब कर 클िंगे और डिलीट कर देंगे, डिलीट करने के बाद अगेन बैक, अब यह कोड नेक्ट रह गया है, लास्ट तो फिर से फाइंड करेंगे फाइल को किदर गया, तो यह रहा हमारा एलओन नाटी, सर्वीज, ए पीके, सेलेक्ट, डिलीट, कम्प्रीट हो जाने के बाद, आपको यहां पर होंपे आना है, अब वाइप पे जाना है, फॉर्मेट पे जाना है, और यहां से यह सटाइप करना है और रिबूट यहाँ पर करिब करीब 5 मिनिट का टाइम लगे या तौझ हम वेट यहाँ है जैसे यह वेंगोरिस कर सेलक्ट करने को आरा में पर सक्लिफ करना है और हो में करना हो यहाँ रिवेंग जो इसकाइस का फॉल करने है अब जैसे होम इसकीन पर आता है आपको अगेन है जो स्विच करके टीडूर पर की और बूट करना है टीडूर पर के इन ओपेन होते ही आप है जो अपने फाइल को फिर से इन कर सकते हो जो कि हमारा एक जी एप से या फिर आप मेमरी कार्टा यूज कर सकते हो पर फॉर्मेट करने पर सब कुछ डिलीट हो गया था तब यहां पर मैजिक्स है जो कि ऑप्सनल है आपको जरूरत है तो आप फ्लेश करो अधराज आपको गैप सेलेक्ट कर लेना है मेरे पास नैनो है जिसलिए मैं नैनो का यूज करना हूँ आप अपने मर्जिन सार किसी अ यहां पर फॉर्स टाइम फ्लेश करें तो सब कुछ आपको समझ में आए अब यहां पर प्लेश टुड़ा आ गया लेकिन आप इसे उपन नहीं करना है आपको डैक्ट अपने फाइलमेजर को ओपन करना है जो भी एक्टा फाइलमें ने और दी है उन्हें भी आपको डाउ अब आप यहां पर इसलिए जो अपने अपने कांट को लोगिन कर पाऊगो सारे गोल प्ले सर्विस वाले बेनिफिट आप ले पाऊगे आपको वीडियो पसंद आया हुआ काफी जादा लॉंग हो गया है क्योंकि हर्चीज मैंने सो किया है नो फ्रेंडली टाइप का इंस करने की और अच्छे से अच्छे रॉम्स और अलब टाइप के जो के वीडियो आप तक लाने का तो बस लाइक करें और नए है तो चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुरी नहुले तो गाइच मिलते नेक्स वीडियो में कुछ खास और इंट्रेस्टिंग इसी तरह के रॉम कर दो